तो अब हो गया है जी दोपहर का टाइम और मैं बनाऊंगी खाना। और यहाँ ये फ्रूट वगैरह लेके आए, ये भी ऐसे ही रखे, इनको भी उठा के रखूंगी बास्केट में निकाल के, बस ला के रख देते हैं। और मैं अभी किचन साफ करके गई थी थोड़ी देर पहले ही, फिर भी आते ही इसमें नारियल पानी, केले हैं, चीकू है और नारियल है। और देख खीरा काटा होगा इसके पापा ने, छिलके भी उन्हीं को उठा दे यूं ही घेर के चले जा। मैं इनको कई बार बोलती भी रहूँ, मैं कहा उठा देख रहा हूँ, मैं रसोई साफ करो जाऊँ बार बार, लेकिन बस ऐसे ही घेरते हैं। तो खाने में देखिए मुझे बनाना है, मैं सोच रही सुबह के टाइम मैंने बनाई थी बच्चों के लिए आलू और शिमला मिर्च की सब्जी, ये रखी है थोड़ी सी, थोड़ी रखी है। तो अब मैं सोच रही कि अब मैं बना लूँ लौकी का रायता, क्योंकि दही के बिना ये सब्जी नहीं खाई जाने की, और दही भी रखी मेरे पास। तो मैंने सोचा चलो लौकी का रायता ही बना लूँ। रात का नैया लेके आया था लौकी मंडी से काफ़ी सारी, तो सब्जी बनाऊंगी तो सब्जी फिर रोज रोज अच्छी भी नहीं लगती, कल परसों भी बनाई थी। तो मैं कहा चलो लौकी का रायता ही बना लूंगी, बच्चे भी खुश होकर खा लेंगे, अच्छा लगता है यार। और कुछ सब्जी हो जाएगी, जो सब्जी लेंगे सब्जी ले लेंगे। तो बस अब मैं इसका छिलका उतार के कद्दूकस करके रख देती हूँ उबलने के लिए।
कि मैंने ले ली है और अब इसको छील के अच्छी तरीके से छील लूँगी और कर लूँगी कद्दूकस और रख दूँगी फिर बॉईल करने के लिए। आप चाहे तो इसके पीस करके भी उन्हें बॉईल कर सकते हैं, फिर उनमें चमचा सा मार के रायता बना लो, लेकिन जो कद्दूकस करके बनाते हैं वो बहुत अच्छा रायता बनता है, एक मलाई सा बन जाता है बिल्कुल, क्योंकि लौकी उसके दही के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो जाती है और टेस्टी भी लगता है। हेल्दी तो है ही खैर लौकी का रायता, तो टेस्टी भी लगता है। बस ये कद्दूकस करके एक बार एक ही सीटी लगवाऊंगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, तो इसको रख दूँगी उबलने के लिए। तो यहाँ देखिए लौकी रख दिया है मैंने। अब उसके बाद जो ये फ्रूट लेके आए थे इनको भी धो के रख दूंगी। वो इसलिए मैंने कहा फिर बच्चे हैं ना जैसा उठा के खा लेते हैं, धोते नहीं, तो मैं साथ साथ जब भी लाते हैं कुछ भी चीज़ खाने की तो उसको धो के ही रख देती हूँ, क्योंकि फिर ये नहीं रहता कि बच्चे कभी धोए या ना धोए, इस वजह से। तो यहाँ मैं जो भी लेके आए हैं फ्रूट, केले और ये चीकू धो के रख दूँगी।
तो धो के रख दिए हैं और अभी तो लौकी में खैर शायद उबल तो गई थी, मैंने रख दी थी ठंडी होने के लिए, मतलब उसमें टाइम तो लगता ही है थोड़ा। तो जब तक मेरे जो किचन के काम है वो निपटा लूँगी सारे, ये बर्तन वगैरह सारे रैक में लगा दूँगी। और वैसे तो किचन तो खैर साफ ही है सारा, अभी तो पड़ा, उसके बाद फिर अपना छोटे मोटे काम से बहुत सारे हो जाते हैं वो कर लूँगी। और तबीयत तो खैर मेरी अभी ढीली है, मतलब इतनी ज़्यादा ठीक नहीं है। कल से तो, आज तो फिर भी ये जैसा ये वीडियो है हमारी फ्राइडे की, तो सैटरडे को तो खैर दिक्कत रही, आज संडे, कल तो मुझे मेरे से उठा ही नहीं गया, मैंने वीडियो भी नहीं डाल ली। तो ये मैं संडे को फिर अपलोड कर रही क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इस वजह से। और यहाँ बस थोड़ा सा तबीयत की वजह से ही हो रहा। और आप आजकल तो सच में ही डर लगने लगा है। आपने भी सुना होगा जो एक YOUTUBER हैं सपना Choudhary, बहुत बड़ी, उनके बारे में, उनके साथ देखे कितना बड़ा हादसा हो गया। बस मैं तो भगवान से यही प्रे करूँगी कि ये भगवान ऐसा किसी के साथ भी ना करे जैसा उनके साथ हुआ, कोई भी हो चाहे। सच में ही उनका सुनकर ना मन में एक डर सा बैठ गया। और डर सा क्या मतलब मन कांपने लगता है शरीर। जब से मैंने कल से उनका सुना ना कि उनके जो पति हैं उनका एक्सीडेंट हो गया और वे एक्सपायर हो गए, तो मतलब कल से मेरे दिमाग से ये बात नहीं निकली बिल्कुल भी। और बार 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 बस वही मेरे दिमाग में आ रही। और मैं उनका उनकी वीडियो देखती थी, अगर मैं आपको बताऊँ उनका चैनल है स्नैपी गर्ल के नाम से, और मैं देखती रहती हूँ उनकी वीडियो। और अभी मैं अपने मायके ही गई हुई थी, तो जैसे ही अचानक से खबर आई, मुझे पता चला कि मैं मतलब मुझे इंदु ने बताया कि ऐसा ऐसा वे जो उनके हस्बैंड है वे एक्सपायर हो गए। तो सच में ही मेरा इतना बड़ा धक्का सा लगा, ज़्यादा इसलिए क्योंकि अभी 2021 में उनके जो पहले पति थे वे एक्सपायर हो गए थे कोरोना के टाइम में, और ये उनके दूसरे पति थे तो ये भी एक्सपायर हो गए। देखिए कितनी सी छोटी सी उम्र में, मतलब लगभग 24 या 25 साल की होंगी मैं, ज़्यादा नहीं है, और इतनी सी छोटी सी उम्र में इतने बड़े बड़े सदमे लग गए उन्हें दो। और सच में हम मतलब मैं बयान नहीं कर सकती, मेरा मेरी ज़बान भी कांपने लगती है इतना सोचने के बाद उनका, और इतनी ज़्यादा मतलब कह नहीं सकती। बस मैं तो भगवान से यही प्रे करती हूँ कि भगवान उनको दुख सहने की शक्ति देना। हालांकि वह दुख इतना बड़ा है कि शायद बहुत मुश्किल है समझ सहा जाए, बहुत ही मुश्किल, क्योंकि पहली बार भी उनके साथ इतना बड़ा दुख का झटका लगा था। फिर भी जैसा कैसा वे बेचारी खड़ी हुई, उन्होंने अपनी दूसरी ज़िंदगी शुरू करी। एक ज़िंदगी से के लिए आदमी इतना वो करे, फिर भी उन्होंने दूसरे अपनी शुरू करी। और अब वो दूसरी जो करी थी भगवान ने फिर उनके साथ वही हादसा दोबारा कर दिया। तो बहुत ही गलत करा भगवान ने ये, बहुत ज़्यादा है। और सच में ही मुझे जब सब पता चला मेरा तो दिमाग से नहीं निकल रही है बातें। और बस यही सोच रही हूँ कि ये भगवान क्या कर दिया आपने उनके साथ, ऐसा नहीं करना चाहिए। दो दो बच्चे हैं उनके पास, एक जो लड़की पहले वाली वो भी जब उनके पहले पति एक्सपायर हुए थे तब वो पाँच साल की, सॉरी पाँच महीने की थी। वो कोरोना, कोरोना हुआ था उनको, जो उनके पहले पति थे कोरोना में एक्सपायर हुए थे शायद 2021 में। और अब फिर उनके छोटे भाई से उनकी शादी हो गई थी, उनके पति के ही छोटे वाले भाई से। तो अब भी उनकी दूसरी लड़की हुई है, वो भी शायद चार या पाँच ही महीने की है। तो अब उनके जो दूसरे पति हैं उनका भी एक्सीडेंट हो गया। तो आप मतलब मेरे पास कहने के लिए वो नहीं है कि कितना कितना दुख है, कितना मतलब आदमी को कितना वो करा भगवान ने कि इतनी छोटी सी उम्र में इतने बड़े बड़े दुख दिए। और बस क्या करूं, बस मैं तो यही कहूँगी भगवान जो उनके पति है उनकी आत्मा को भी शांति दे और इन सबको, इनके परिवार को भी दुख सहने की हिम्मत दे भगवान। और सच में ही कुछ नहीं बोल सकती। और कल से ना ऐसा हो रहा, मैं कई बार आपके सामने कैमरे के सामने आके भी सोच रही थी कि बोल लूँगी इस बारे में, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही। और सच में ही सोच कर ना शरीर कांपने लगा है इतना। भगवान किसी के साथ भी ऐसा ना करे जैसा उनके साथ करा, बहुत ही ज़्यादा है। और कई बार तो ये लगता है मुझे जैसा थोड़ी देर लेट जाती हूँ ना, मैं क्या करी सपना आया, लेकिन फिर देखूँ तो मोबाइल उठा के न्यूज़ उसकी, तो वही पहली बार तो मैं जब मुझे पता चला तो मैं कहने लगी, मैं कहा नहीं ऐसा नहीं होगा, ये शायद झूठी खबर होगी। लेकिन फिर जब काफ़ी सारी मैंने उनकी वीडियो देखी तब जाके मुझे यकीन हुआ। और क्या करें बस।
शाम के बज गए हैं साढ़े पाँच और गुड्डू का टाइम हो गया ट्यूशन जाने का, वो तैयार होगी। और ईशु देखे ये सो रही है, ये जो सो, या तो सोती नहीं और अगर सो जाती है तो फिर उठने का नाम नहीं लेती। उठ जा बेटा, फिर कब को उठेगी है? इसे तो सुलाना भी मुश्किल है, फिर सो जाएगी तो उठाना भी मुश्किल है। चलो उठो, उठ जाओ, पढ़ाई भी करनी है अपनी, है? क्या खाएगी बता, क्या लाऊं? चीकू और बनाना, क्या खाओगी? चीकू लाऊं? चल खड़ी हो पहले, मुँह दो मैं ला रही जब तक काट के। तो जी मैं इसको दे देती हूँ चीकू काट के, तभी ये उठेगी, इसे कुछ खाने पीने का मिलेगा ना तब। हो गया क्या गुड्डू तेरा टाइम?
हाँ जी।
और अभी अपना बेचारी चश्मा चुश्मा साफ करा। अरे बस उसका ट्यूशन का टाइम। खा ले तू भी कुछ थोड़ा बहुत।
अभी नहीं, आके खा लूंगी।
बस इसका तो यही रहा, फ्रूट और दूध तो इसे बिल्कुल भी ना दे वो लड़की को। आ गई बस मम्मी नहीं, अभी बाद में, अभी बाद में। सुबह इन्हें मुश्किल से दोनों बहनों को एक एक केला दिया और दोनों ने आधा आधा खाया और आधा आधा यहीं रख के चली गई। इतनी वो है, एक केला भी नहीं खा सकती है, और तो और इतना वो करती है। और नहीं तो इतनी उम्र में तो बच्चे फटाफट फटाफट गबड़ सबड़ खा ले, लेकिन ये हमारे बच्चे ना बड़ी एक्टिंग करें। तो जी खैर मैंने ये धरे ही रखे धो के सुबह के, तो मैं उसे चीकू दे देती हूँ ईशू को काट के। और आपको बताऊँ चीकू भी सैंपल के हैं, बहुत अच्छे हैं, मतलब देख के ही मन कर रहा है। देख दिखा दूँ आपको, देखिए कितने अच्छे एकदम सुंदर से हैं। और उसको भी दूंगी, मैं भी खाऊंगी। मैं भी बस चाय नहीं पीती आज। और इसके चाचू को गुड्डू ने पूछा भी था चाय पीने को इसके पापा को, तो उन्होंने दोनों ने ना कर दी। फिर मैंने सोचा चलो वे तो पीते नहीं, बस मैं भी नहीं पीती। तो चीकू एक आधा मैं ईशू को दे दूँ काट कर, एक आधा मैं भी खा लेती हूँ। यहाँ देखिए जी हमारे चीकू कट के तैयार हो गए और आप देख के अंदाज़ा लगा सको कितने अच्छे हैं, बिल्कुल एकदम क्लीन क्लीन। और ईशू को दे दूँ। क्या कर रही बेटा?
मम्मा मैम ने बोला था कि ये काम भेज देना जितना मैंने करा।
अच्छा तो अब याद आया, अब ये अपना होमवर्क सेंड कर रही ग्रुप में। मैडम ने बोला होगा कि अपना जो होमवर्क होता है वो सेंड कर दिया कर। और ये अब उठी सो के अभी से याद आया है, आजा खा ले। तो याद है कि शाम का खाना बन रहा, जैसा कि मैंने बताया था मेरी तबीयत इतनी ठीक नहीं, तो यहाँ ये मेरी हेल्प कर रहे हैं। तो ये तो कह ही रहे थे कि तू लेट जा मैं बना लूँगा। मैं कहने लगी, मैं कहा नहीं धीरे धीरे दोनों करके बना लेंगे। तो अब शाम के टाइम बन रही है तोरी, मैंने काट दी थी, इन्होंने लगा दिया तड़का और मैं बना रही आटा। और फिर कृष्णा भी आ गया था। देखे कृष्णा आते ही ना अपने पापा की गोद में चढ़ जाता है और वो करता ही है अपने पापा का तो बहुत करता है। और जब तक इसके पापा इसके साथ मस्ती नहीं करते तो उसका मतलब ऐसा ही रहता है, जब तक मिलेंगे नहीं ना पापा कहाँ है या उसके साथ छेड़खानी नहीं करेंगे तो तब तक वो ऐसा ही घूमता रहेगा कि पापा ने मुझे वो नहीं करा, पर मतलब <laughs> देखा नहीं या कुछ पता नहीं कुछ बोल भी रहा है। तो यहाँ उसके साथ ही बातें कर रहे हैं इसके पापा, नीरज भैया भी आ रहे हैं और बस अपना सब्जी में तड़का भी लगा रहे हैं। उधर मैंने आटा बना के तैयार कर दिया। तो सब्जी बन
गई है हमारी। और बस मैं इनको कहने लगी, मैंने कहा तुम खा लो, मैं बना दूंगी रोटी। और शायद मम्मी का फ़ोन आ रहा मेरी सास का, तो मैं उनसे बात भी कर रही, वो भी पूछ रही थी कि कैसी तबीयत है, तो मैं उनसे बात भी कर रही। फ़ोन रखा है मेरे पास ही, स्पीकर पे लग रहा, और अपना खाना भी बना रही। इन्होंने सबने ले लिया था अपने अपने लिए खाना, तो सबने खा लिया है और बस इनको देने के बाद फिर मैं भी खा लूँगी। और अब बस फिर मैंने उसके बाद किचन कर दी है क्लीन, बर्तन वगैरह वही अपना रूटीन कर लिया। और सबसे लास्ट का काम यही होता है दूध मीठा करना, तो वो भी कर दूँगी, उसे दे दूँगी फिर बच्चों को। तो जी खैर आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।